Hello Friends, तो आज हम बनाएंगे व्रत के लिए कुरकुरे और टेस्टी नाश्ता जो शाम के वक्त चाय के साथ खा सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कच्चा आलू लिया है, इसको मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर दिया है और उसके बाद हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और ग्रेटर आप चाहें तो कोई भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड करके हमें इसमें डाल के रख देना है साइड में। फिर इसके बाद एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें मैंने आधा कप व्रत वाले चावल डालेंगे इसमें और मिक्सी का जार ढक्कन लगा के बंद कर देंगे। और इसके बाद हमें ऐसे ही पाउडर जैसा बनाना है। अगर आपके पास आटा है तो वो भी चलेगा। उसके बाद एक पैन लेंगे, एक हरी मिर्ची तेल डालेंगे, एक हरी मिर्ची डाल के इसमें मैंने आधा कप पानी डाल दिया है और उसके बाद मैंने इसमें हरा धनिया डाल दिया है। फिर उसके बाद एक कच्चा आलू जो मैंने ग्रेट किया था वो डाल देना है और उसको अच्छे से हम पकाएंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसके बाद हमें इसमें व्रत वाले चावल का जो आटा ग्राइंड किया था वो हमें इसमें डाल देंगे और उसके बाद हमें इसको ऐसे ही मतलब सेकना है अच्छे से, पानी पूरा सूख जाए, एक आटे की डो जैसे बन के तैयार हो जाए तो हमें तब तक हमें पकाना है। और ये डो बन के तैयार हो गया है। अभी इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। फिर एक प्लेट लेंगे, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसके बाद हमें ये वाला जो मिश्रण बनाया था वो उसमें डाल देंगे। गाइस मेरी क्या आवाज़ थोड़ी ख़राब हो गई है, मतलब तबीयत ठीक नहीं है तो आवाज़ भी मेरी थोड़ी ख़राब हो गई है। और इसके बाद हमें क्या करना है, डो को एक शेप बना के तैयार कर देंगे। आप चाहे तो राउंड शेप भी बना के तैयार कर सकते हैं, लेकिन ये वाला शेप थोड़ा अलग ही डिफ़िकल्ट रहता है। अब उसके बाद हमें शेप बना के तैयार कर देना है और उसके बाद चाकू की मदद से हमें इसके पीसेस कट कर देने हैं। तो पहले हमें सीधा कट करेंगे और उसके बाद दूसरा भी ऐसे ही कट लगाएंगे, सेम साइज़ मतलब ऐसे बनाएंगे और दूसरे साइड भी हम ऐसे ही बना के तैयार कर देंगे। उसके बाद हमें इसे ट्रायंगल शेप बनाएंगे। आप चाहे इसे भी फ्राई कर सकते हैं और ये आप नाश्ता एक हफ्ते के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। आप जितना खा सकते हैं उतना बनाइए और उसके बाद अगर आप स्टोर कर सकते हैं तो आप स्टोर भी कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे ही ट्रायंगल शेप बना के तैयार कर देना है। अलग से प्लेट में इसे निकाल देना है। आप जितना खाएंगे उतना ही प्लेट में निकाल के और फ्राई करके खा सकते हैं। तो शाम को कभी भूख लगती है तो लगता है ऐसे ही बना के तैयार कर दें। फिर हमें क्या कर देना है, ऑयल मैंने गरम करने के लिए रख दिया है। फिर हमें एक एक पीस इसमें डाल देना है। जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तब तक हमें इसमें थोड़ा सा उलट पुलट करके और हमें ब्राउन कर देना है। ये देखिए फ्राई हो गया है नाश्ता। अभी मैं आपको थोड़ा सा जो बचा था वो भी आपको दिखाती हूँ। तो वो भी मुझे ऐसे ही फ्राई कर देना है गोल्डन ब्राउन होने तक। और ये ब्राउन हो गया है, हमें इसको अलग से प्लेट में सारा नाश्ता निकाल देना है अलग से प्लेट में।
रखेंगे। और मैंने आपके साथ ग्रीन चटनी दो तीन बार शेयर कर चुकी हूँ, मतलब व्रत की जो खाते हैं वो वाली मैंने चटनी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। और ये गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कीजिए, चाय के साथ खाइए, बहुत इंजॉय कीजिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर जिसको व्रत नहीं है वो टमाटो सॉस के साथ भी खा सकते हैं और जिसको व्रत है वो ऐसे भी खा सकते हैं। बहुत कुरकुरे बना है, बहुत क्रंची है। ये देखिए ऐसे टूट गया है जैसे हम लोग बिस्किट तोड़ते हैं। ऐसे ही वीडियो पसंद आए तो फॉलो ज़रूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।